तो दोस्तों Ravindarnath tagore jayanti का कुछ इस तरह के जन्मदिन पोस्टर background को डाउनलोड करके आप अपनी फ़ोटो को यहाँ पे ऐड करके कुछ इस तरह के Ravindarnath tagore jayanti का जन्मदिन पोस्टर का बधाई दे सकते हो। तो दोस्तों इस तरह के पोस्टर को background को कैसे डाउनलोड करना है चलो सीख लेते हैं। तो दोस्तों इसे डाउनलोड करने के लिए इसका जो background लिंक है मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। तो चलो मैं उस लिंक को यहाँ पर कॉपी कर रखा हूँ, तो क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर उस लिंक को यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ और पेस्ट यहाँ पे करने का सर्च पे क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों आपको यहाँ पर डायरेक्ट बता दूँ कि इसका लिंक है सीधे वीडियो को डिस्क्रिप्शन, वहाँ पे क्लिक करते ही यहाँ पे कुछ इस तरह के इंटरफेस पे पहुँच जाओगे और यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है, जो कि यहाँ पे आठ पॉइंट छः एम बी का है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे कुछ इस तरह से अगली इंटरफेस कुछ इस तरह से ओपन होगा और यहाँ पे आपका डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है तो यहाँ पे थोड़ा वेट कर लेना है, जो कि आठ point six seven point seven दशमलव सिक्स एम बी का है, तो ये थोड़ा टाइम लगेगा। तो यहाँ पे इंतज़ार कर लेता हूँ दोस्तों, ये डाउनलोड हो रहा है। तभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारा अगले आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके दोस्तों और आप उस पर पोस्टर बना सके। तो दोस्तों यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपका नहीं आता है तो आप फाइल मैनेजर को चूज कर लीजिएगा और यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से यहाँ पे ओके वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आपकी फाइल पिक से कुछ इस तरह से यहाँ पे सक्सेसफुल होकर के और कुछ इस तरह के फोल्डर में आ जाएगा, जो कि डाउनलोड फोल्डर होगा। और यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपकी गैलरी में कुछ इस तरह से यहाँ पे जो आप देख रहे हो ये सब background डाउनलोड हो जाएगा। और डाउनलोड होने के बाद दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा, जिस एप्लीकेशन का नाम है पिक्सल लैब। तो पिक्सल लैब को इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे ओपन जैसे ही करोगे तो यहाँ पे ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से न्यू टेक्स्ट का आइकन आएगा, तो इसे डिलीट कर देनी है और यहाँ पे क्लिक कर लेना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से फ्रॉम गैलरी पे क्लिक कर लेना है। और क्लिक करने के बाद आप जिस भी फ़ोटो में जिस भी background को लगाना चाहते हो यहाँ पे आप उस फोटो फोल्डर को यहाँ पे उस background को सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलो मैं यहाँ पे कोई एक सा background को सिलेक्ट करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों चलो यहाँ पे मैं इस background को यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ और जो कि अभी डाउनलोड किया हूँ। उसके बाद यहाँ से सही वाले आइकन पे क्लिक कर देना है, तो ये कुछ इस तरह से पिक्सल लैब में ऐड हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें आप अपना फ़ोटो को लगाने के लिए यहाँ से प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है, यहाँ से फ्रॉम गैलरी पे क्लिक कर लेना है और कुछ इस तरह से गैलरी ओपन होगा। और यहाँ से आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना है और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आप उस फोल्डर को चूज कीजिएगा जिस फोल्डर में आपका कोई फ़ोटो है। तो मैं यहाँ से उस फोल्डर पर फ़ोटो को सेलेक्ट करता हूँ जिस भी फ़ोटो को लगाना चाहता हूँ दोस्तों।
तो यहाँ पे चलो मैं कुछ इस तरह के यहाँ पे फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। लेकिन दोस्तों ये जो भी फ़ोटो आप लगाइएगा वो PNG होना चाहिए। तो चलो यहाँ पे मैं कुछ इस तरह के फ़ोटो को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ से सही वाले आइकन पे क्लिक कर लेता हूँ। तो कुछ इस तरह से दोस्तों यहाँ पे फ़ोटो आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो, तो इस फ़ोटो को आप यहाँ पे कॉर्नर पर क्लिक करके यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा, जो कि अच्छा तरह से, और यहाँ पे फिट कर दीजिएगा। कुछ इस तरह से यहाँ पे आपका फ़ोटो फिट हो जाने के बाद यहाँ पे आप कुछ भी लिखना चाहते हो तो प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके यहाँ से टेक्स्ट को ले लेना है और टेक्स्ट को यहाँ पे लेके आ जाना है और जिस दिन यहाँ पे रविंद्रनाथ टैगोर जी का जन्मदिन है वो यहाँ पे टाइप कर देना है। तो चलो यहाँ पे डबल टैप करने का कुछ इस तरह से यहाँ पे ओपन होगा और यहाँ से जन्मदिन जिस दिन है वो यहाँ पे टाइप करता हूँ। तो जैसे कि इस बार 9 अप्रैल को है तो यहाँ पे मैं 9 अप्रैल टाइप कर देता हूँ। तो जिस समय आपका जो जन्मदिन होगा उस समय यहाँ पे दे सकते हो रविंद्रनाथ टैगोर जी का जन्मदिन है। तो यहाँ पे मैं अप्रैल दे दे रहा हूँ, एक मिनट एक। तो यहाँ पे आप यहाँ पे हिंदी में टाइप कीजिएगा और यहाँ पे ओके कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मैं इंग्लिश में ही टाइप कर दिया हूँ। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पे कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जब ये आपका पोस्टर यहाँ पे बन के रेडी हो जाता है और इसे सेव कर देना है, तो सेव यहाँ पे आप सेव पर क्लिक करके यहाँ पे सेव एज इमेज पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देना है। तो ये पोस्टर आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा और इसे आप सोशल मीडिया पे कहीं पे भी सेंड कर सकते हो। तो दोस्तों कुछ इस तरह से पोस्टर को बनाया जाता है और इस तरह से PNG background को डाउनलोड करना सीख लिए होंगे। तो दोस्तों वीडियो आपको जरा सा भी पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और भी इंटरेस्टिंग सा वीडियो के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।